वेल्कम बैक टूटा चैनल अशिस्टा इसके पहले के वीडियो में हमने क्या डिसक्रस किया था mathematics पार्ट टू के अंदर जैसे कि अब सभी को पता है इसके पहले की वीडियो में हमने मैट्स पू स्टाट के था चाटर नंबर वन कमिशन ब्रोकरेज एंड डिसकाउंट वाला पार्ट जिसके अंदर हमने पूरे के पूरे को समझाता है अच्छे से समझाता उसके अलावा हमने कुछ की वज़त से सारे के सारे फॉर्मलास को करने की कोशिश की थी सारी चीज़ें हमने अच्छे से की थी अब हम रेडी है समस को सॉल्व करने के लिए तो आज हम स्टार्ट करने पहले एक्ससाइज 1.1 ऑफ 12 स्टांडर्ड मैट्स 2 कहला सम क्या कहता है देखो question number one केता है an agent charges 12% commission on the sales यानि एक agent है जो commission लेता है 12 टके से 12% वो भी किस पर total sale जितना भी sale करेगा 12% commission जितना भी sale करेगा 12% commission जितना भी sale करेगा 12% commission what does he earns if the total sale amounted to $48,000 जितना भी सेल करेगा 12% कमिशन 48,000 का सेल करेगा तो 12% कमिशन सिम्पल सी बात है तो वाट ड़स दा सेलर गेट सेलर को क्या मिलेगा तो सबसे पहली चीज आपको क्या चीज़े नहीं आनी है सॉलुशन की शुरुवात करने से पर हमें क्वेशन में क्या चीज़े दी गई है पहले ध्यांस देखते हैं इसका मतलब 12% हमारा रेट ऑफ कमिशन हो गया यह सर रेट उफ कमिशन होगा 12% औहांट तोटल सेल मतला है मतला आपने ऐलघ क की तो आपको कमिशन मिले गा तो सर तो सर्टोल सेल पर कितना मिले तो यहां पर आपको 12 पर सेल पर सेलेट तो आपको तो टुटल सेल मतलञे धाल अफलोजन हैं 2-0 cancel with the 2-0 so आपके आंसर क्या बचेगा 480 multiply by 12 तो 480 multiply by 12 करोगो तो आंसर आएगा 5760 तो कमिशन कितना आ गया 5760 understood यह किसको मिल रहा है सर यह कमिशन मिल रहा है किसको एजेंट को हमें question में क्या पूछा what does the seller get to seller को क्या मिलेगा तो seller को या क्या मिले तो मैंने बताया था सेल करते से मैं commission minus तो seller को क्या मिलेगा तो amount receive by seller कैसे निकालोगे sales में से commission minus sales में से commission minus आपका sales है 48,000 commission 5760 minus कर दो answer is 42 240 तो answer लिखते से में कैसे लिक होगे salesman earns 5760 as a commission यानि salesman को कितना मिला तो सर सेल्समें को 5760 commission मिला and amount receive by seller यानि seller को कितना मिला सर मिला 42,240 रूपीज कोई दिक्कत नहीं सकते आपने अगर बेसिक से cover किया रहे का तो आपको इसमें अदिकत नहीं आएगी ना मूफ टू question number two question number two क्या दिया देखे a salesman receive three percent commission on sales up to fifty thousand यानि seller को यानि salesman को तीन percent commission मिलता है कितना percent three percent अगर वो पचास हजार रुपे करता है तो मतल फुद्टी थाऊजन रुपिस तक सेल किया तो three percent commission लेकिन four percent commission on 60,000 के उपर सेल कियाता तो तो चार पर्सेंट commission मिलेगा 50,000 तक सेल किया तोREE percent commission 50,000 के उपर किया तो तो चार परसेंट कमिशन तो यहां पर क्या बोला है find this total income on the sale of two lakh रुपे तो आपको बता रहा है अगर सर दो लुख रुपे तक का सेल किया तो कितना कमिशन मिलेगा जिरो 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 0.00b 계속 possible फिचेमंड्र रुपेश फंद्रा सो कमिशन अगया यह पंद्रां सो कमिशन कितना है फिफ्टी दाुसन के सेल कहोटे पचास हजार के उपर गया, तो 4% commission on sales over 50,000, 50,000 के उपर किया, तो 4% commission, अब पहला सवाल आता है, 50,000 के उपर उसने कितना sale किया, तो यहाँ पर दो लाक टोटल सेल था उस टू लाक में से 50 माइनस को तो वन लाक फिफ्टी उसका एकसे सेल था भाई सहाब दो लाक रुपे में से 50,000 रुपे पर आपको 3% मिलेगा और बाकी के डेड़ लाक रुपे पर 4% कमिशन मिलेगा दो अलग अलग rate of commission तो हम 4% किस पर निकालेंगे 1,50 पर की 2,00,000 रुपे आपका सेल है 50,000 रुपे तीन परसेंट मिलेगा देड़ लाक रुपे उपर आपको 4% मिलेगा तो 1,50 इंटो 4 अपन 100 0000 कैंसल बेसिक कैलकुलेशन 1500 इंटो 4 किया तो आंसर आएगा 6,000 क्वेशन में बोला है उसकी टोटल इंकम निका से निकालोगे पहले पर आपको 1500 मिला सेकेंड पर 6,000 तो दोनों को आड़ कर दो तो आंसर इस 7,500 कोई दिक्कत नहीं सर तो फाइनल आंसर लिखो गे टोटल इंकम ऑंदी सेल अफ 2,00 रुपीज मताद 2,00 रुपे के सेल पर उसकी इंकम कितनी हुई सा 2,00 रुपे के सेल पर वस पेड 88,000 as a commission on sale of the computer at the rate of 12.5% मतला हमने मिस सरस्वती को 88,000 रुपे कमिशन दे दिया को इस पर दिया कम्पूटर बेचने पर और कम्पूटर का बेचने पर रेट क्या दिसाइड गया था साढ़े 12.5% के हिसाब से हमने उनको 88,000 बेचा आंसर the question is that if the price of each computer is 32,000 यानि एक कम्पूटर पर का price कितना है 32,000 तो हमने ऐसे कितने computers बेचे यह बताने के लिए कहा गया है सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा solution में क्या है कि हम एक कम्पूटर का price कितना है तो price of a computer is 32,000 rate of commission क्या है 12.5% तो क्या आप commission निकाल सकते है यह सर निकाल सकते है त तो commission आफ एक वन computer कितना है गा 32,000 इंटो 12.5% तो 12.5 डिवाइड़ बाइ 100 टीक है 2020 तो 320 इंटो 12.5 सिर्फ क्या गना है normal multiplication करना है you will get the answer of 4000 simple आया ना आप basic calculation कर सकते है 12 standard के हम बच्चे है at least multiplication तो हमें आता ही है ऐसी assumption के साथ मैं आगे बढ़ता हूँ ठीक है एक computer पर हमको कितना देने commission 4000 रुपए देना है हमने कितना commission दिया सर हमने total commission दिया 88,000 कमिशन दिया so number of total computer sold कितना आएगा total commission divided by commission per computer एक computer पर कितना हमारे total commission 88,000 था एक computer पर 4000 पे करे तो तो 88,000 divided by 4 कर तो आपका 22 answer आगया तो इसका मता answer आएगा 22 computer were sold to get a commission of 88,000 22 computer को बेचोगे तब आपको 88,000 का क्या मिलेगा commission मिलेगा difficulty question number 4 की तरफ हमनों move करते हैं क्या दिया question number 4 कि Anita is allowed anita is allowed 6.5% commission on total sales made by her मतलब वो जितना भी sale करेगी न उसका 6.5% से commission मिलेगा plus commission पर रुक रहे नहीं है इसके अलावा क्या बोलता है bonus of half percent on the sale over 20,000 और अगर उसने 20,000 के उपर sale किया तो 0.5% यानि half percent उसे as a bonus भी दिया जाएगा if a total commission amounted to 3400 यानि उसका total commission 3400 तो बता उसने कितना sale किया सबसे बहले बात उसका total sale हम लोग ने एक्स एजुम किया कि हमने अनिता ने टोटल सेल एक्स किया rate of commission कितना आएगा 6.5% आपका rate of commission हो गया simple सी बात यस सर कमिशन कैसे निकालोगे सर हमेशा निकालते कि अब मैडम को बोनस भी मिल रहा था यस सर बोनस भी मिल रहा है कितना बीस हजार के उपर बेचा तो बोनस मिलेगा तो एक्स मैनश 20,000 total sales में से बीस हजार माइनस करो माननों 30,000 तो बच्चा कितना 10-10,000 के उपर उसको बोनस मिलेगा वैसे एक्स मैनस 20,000 ओवर बोला तो जो लिमिट दिया उसको टोटल में से माइनस करो तो आपका sales about 20,000 मतलब x-20,000 अब इसके उपर क्या मिलेगा उसे bonus मिलेगा तो कितना bonus मिलेगा half percent half percent के 0.5% बोल सकते है कि बेटा यस सर बोल सकते है तो commission earned कैसे आएगा x-20,000 into 0.5% x-20,000 into 0.5% अब मुझे एक बात बताओ x का multiplex 0.5 के साथ करो तो 0.5x आएगा yes और 20,000 का multiplex 0.5 के साथ करो तो 10,000 आएगा उपर की बाती समझ में आ रही है x का multiplex 0.5 के साथ किया तो 0.5x और minus से तो minus का symbol डाला 20,000 का multiplex 0.5 के साथ किया तो answer 10,000 आएगा divided by 100 यह हो गया हमारा commission अब total उसने कितना commission अन किया था sir 3,400 अच्छा commission मतलब क्या उसका total sales यह सर और bonus दोनों मिला कर बोला है yes तो total commission कितना हुआ 3,400 question में दिया था yes commission on total sales कितना है 6.5 upon 100 x ठीक है commission निकाला था 6.5 x upon 100 और second step में bonus निकाला था 0.5 x minus 10,000 upon 100 अब question में अगर देखोगे तो आपका नीचे का denominator सेम है देखो 100 100 सेम दिख रहा है yes तो नीचे 100 सेम रहेगा तो उपर आला क्या है का plus 6.5 x plus 0.5 x minus 10,000 तो देखो आपका 3,400 as it is carry किया 6.5 plus 0.5 x minus 10,000 upon 100 नीचे का denominator सेम है नीचे का number सेम है तो उपर वाला है अब 3,400 into 100 तो 3,40 आ गया yes और 6.5 plus 0.5 सेवन माइनस 10,000 तो देखो अब माइनस 10,000 था माइनस को इदर लेकर रहे जो क्या हो जाएगा plus 3,40 plus 10,000 कितना होगा 3,50,000 और 6.5 plus 0.5 क्या तो 7 x 7 x अलगा गया तो 3,50,000 is equal to 7 x 3,50,000 is equal to 7 x 7 multiplied में divide कर तो 3,50,000 divided by 7 3,50,000 divided by 7 3,50,000 divided by 7 तो आपका basic calculation से आएगा x का value 50,000 चारी एक्स मतलब क्या पहला sentence क्या था total sales made by अनिता भी एक्स तो एक्स की जागा पर क्या गया 50,000 तो आंसर लिखो total sales made by अनिता इस 50,000 विदिकत नेक्स क्वेशन के तरह हम लोग बढ़ते है question no.5 प्रिया gets a salary of 15,000 पर मन्थ प्रिया को salary मिलती है 15,000 रुपह ठीक है हर महिने 15,000 मिल रही है commission act एक person on sales over 50,000 और इस ने 50,000 रुपै के ऊपर sale किया तो उसको 8 percent commission क्रिंदिशन को salary भी मिल रही है Commission में मिल रहा है • salaryि मिल रही है कमिशन भी मिल रही है तो इसका मतलब एक्स्ट्रा 2400 रुपाय मिल रहा है वह क्या है इसका 2400 रुपाय मिल गाओ उसको तो मान लो सक टोटल सेल्स के ऊपर गया तो ना एक्स माइनस फिफ्टी का एक परसेंट का एकडेट परसेंट एक्स्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् अब एक मल्टिप्लै करो इसको साइड में कर देते हैं उसने कितना ओन किया 17,400 तो मैंने भी डिस्कस किया था 17,400 माइनस 15,000 करोगे तो आपको टोटल किता मिले है 2400 का कमिशन मिलेगा तो टोटल इंकम मतलब सैलिडी प्लस कमिशन टोटल इंकम 17,400 सैलिडी 15,000 कमिशन नहीं म 15,000 और वहाँ पर 8X 8 का मल्टिप्लै एक से करोगे 8 का मल्टिप्लै फिफ्टी ताउजन से करो तो फोर लाक डिवाड़ेड़ वा हंट्रेड अब हमें क्या करना है 15,000 आपका प्लस में साइड चेंज करो क्या हो जाएगा माइनस तो इस इक वो साइड क्या बचेगा 8X इस फोर लाक डिवाड़ेड वा हंट्रेड अब देखो अपॉन हंट्रेड है उसको मल्टिप्लैड कर दो 2400 के साथ तो 2400 मल्टिप्लैड वा हंट्रेड और 8X माइनस फोर लाक आज इस अब 2400 करो तो 2,40,000 बचेगा is equal to 8X माइनस फोर लाक माइनस फोर लाक साइड चेंज करो तो X का वैल्यू आगा 6,40,000 डिवाड़ेड बाइट दाट इस एक्स विल बी 80,000 तो हमें क्या बोला था कि find the sales made by her in that month तो प्रिया ने कितना sales किया था तो माइडियर प्रिया मेड़ेड सेल ओफ 80,000 इन दाट माथ यान उस महिने प्रिया ने 80,000 रुपे का क्या किया था सेल किया हुआ था ठीक है आप लोगों को इस पांच क्वेशन में कोई दिक्कत नहीं आएगी आप लोग इन पांच क्वेशन को अच्छी तरह के से प्राक्टिस करो conceptual lectures को जरूर देखो और डोंट फोगेट टो like, share and subscribe और साती साथ टेलिग्राम चैनल को जरूर जोइन करो जो है हमारा स्वाट बैच विकिनट सब्सक्राइब का एक इंपार्डेंट कांसेप्ट होता है इसलिए बैच का नाम भी स्वाट रखा गया क्योंकि हम भी महनत करेंगे अपनी स्ट्रेंथ बनाएंगे अपने विकिनश को ओवर कम करेंगे ताकि फ्यूचर में आने वाले इसलिए को हम अपनी महनत से ग्राइब करने की कोशिश करेंगे इस यह बाच पूरी तरीके से टेलिग्राम चैनल पूरी तरीके से फ्री है वाटसेप की तरह चलता है आप उसको इंस्टॉल करके पैच को जरूर जोइन कीज़ें डिस्क्रिप्शिन में आपको लिंक जरू टूटाइम होगा आपका मैक्सीमम से मैक्सीमम एडवांच दरने की कोशिश करेंगे उमीद करता हुँ कि आपके वीडियो पसंद आएगा वीडियो पसंद आता तो लाइक शेर वह सबस्क्राइब क figures मिलता हुम आपको अगले वीडियो में एक और नाए लेक्शेर वीडि